हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आज हम बात करेंगे dinogest Tablet के बारे में। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि हमें dinogest Tablet का उपयोग कब कब करना है, इसके साइड इफेक्ट क्या क्या हैं और इसे कब नहीं लेना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, dinogest Tablet को कोई फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड कंपनी द्वारा बनाया जाता है तथा इस दवा में डाइनोजेस्ट साल्ट मौजूद होता है। तो दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि हम dinogest Tablet का उपयोग कब करते हैं। तो दोस्तों, इसका उपयोग हम एंडोमेट्रियोसिस जैसी समस्या में करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर एक बात समझते चलते हैं कि एंडोमेट्रियोसिस होता क्या है। तो दोस्तों, यह एक प्रकार का विकार है जिसमें गर्भाशय की लाइनिंग पर बनने वाला ऊतक से मिलता हुआ ऊतक गर्भाशय की गुहा के बाहर विकसित होने लगता है। तो दोस्तों, इस प्रकार की समस्या को एंडोमेट्रियोसिस कहते हैं। तो दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि हम dinogest Tablet के साइड इफेक्ट क्या-क्या हो सकते हैं। तो दोस्तों, इसके साइड इफेक्ट में आपको मुहासे, सिर दर्द, डिप्रेशन, स्तन में असुविधा, शरीर पर लाल चत्ते पड़ना, मिचली आना, उल्टी जैसे साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। यह साइड इफेक्ट हमेशा नहीं होते, फिर भी संभव है। इसलिए यदि आपको इनमें से कोई सा भी साइड इफेक्ट महसूस हो तो आप इस दवाई का सेवन रोक दें और अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क कर लें। उनसे संपर्क कर लेने के बाद ही आप इस दवाई का दोबारा सेवन शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि dinogest Tablet किस प्रकार काम करता है। तो दोस्तों, dinogest Tablet एक प्रोजेस्टिन है। यह एस्ट्राडियोल के उत्पादन को दबाकर काम करता है, जो एंडोमेट्रियम के अत्यधिक विकास का कारण बनने वाला एक हार्मोन है। तो दोस्तों, इस प्रकार dinogest Tablet काम करती है। तो दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि आपको dinogest Tablet का उपयोग कब नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, यदि आपको किसी प्रकार की ड्रग एलर्जी है तो आप इस दवा का सेवन नहीं कर सकते, क्योंकि इससे आपकी स्थिति और भी बिगड़ सकती है। यदि आप फिर भी dinogest Tablet का उपयोग करना चाहते हैं तो अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क कर लें, उनसे विचार विमर्श कर लें, उसके बाद ही आप इस दवाई का सेवन कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो में जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।